हेलो सबको, आज देखिए यह इस वीडियो में मैं आपको मोटरसाइकिल के सवाल और जवाबों के बारे में बताऊंगा। तो ये तो मोटरसाइकिल के सवाल जवाब हैं, मगर मोटरसाइकिल के सवाल जवाब कैसे आते हैं? मिक्स सवाल होते हैं, छोटी गाड़ी के प्लस मोटरसाइकिल के सवाल। तो इस वीडियो को देखने से पहले आप लोग छोटी गाड़ी के वीडियो जो मैंने एक घंटे वाला वीडियो बनाया है, आप मेरे वीडियो सेक्शन में अगर सर्च करोगे तो आपको मिल जाएगा। पहले वो देखिए, उसके बाद फिर ये देखना, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले हम इसको समझते हैं। मोटरसाइकिल में भी सेम है, इसमें पैंतीस सवाल आते हैं, मतलब थर्टी फाइव क्वेश्चन आंसर होता है और पाँच वीडियो होता है। टोटल चालीस सवाल है। इसमें पास होने के लिए आपको तीस नंबर चाहिए। जैसे कि हर गाड़ियों में बिल्कुल सेम चीज़ मोटरसाइकिल में भी है, मगर मोटरसाइकिल में कैसे सवाल आते हैं, आधे सवाल जो पैंतीस में से आधे सवाल मोटरसाइकिल के होते हैं और आधे सवाल जो है आम सवालात होते हैं जो हर गाड़ी में पूछे जाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए हमें मोटरसाइकिल का ये जो सवाल जवाब स्टार्ट करने से पहले हमें मोटरसाइकिल को समझना होगा। मोटरसाइकिल के ऊपर टेक्निकल सवाल कैसे आते हैं। सबसे पहले देखिए आप लोगों को सबको पता है ये एक मोटरसाइकिल है, फ्रंट ब्रेक है, ये शॉक अब्जॉर्बर है, इसे हम बोलते हैं हैंडल बार, ये फ्रंट ब्रेक होता है, ये फ्रंट का शीशा होता है और इसे हम बोलते हैं थ्रोटल। जो गाड़ी में एक्सेलेटर होता है तो एक्सेलेटर देने को हम बोलते हैं थ्रोटल, और थ्रोटल के ऊपर बहुत सवाल आते हैं। ये होता है ब्रेक पेडल, मतलब पैर दबाने का, ये फुट पैग है, हम ये ब्रेक पैरों से भी ब्रेक ब्रेक दबा सकते हैं और ये फुट पैग है, इसके ऊपर हम अपने पैरों को रेस्ट देते हैं। ये होता है चेन, ये रियर ब्रेक है, पीछे वाला ब्रेक। इसके अलावा फ्यूल टैंक आपको पता है सबको, ये हम आगे यहाँ पे बैठते हैं, पीछे वाला पैसेंजर, या हमारे पीछे हम सामान भी रख सकते हैं। तो मैं आपको ये क्यों समझा रहा हूँ, आप लोगों को पता है, मुझे पता है क्यों समझा रहा हूँ, क्योंकि इसके ऊपर बहुत सवाल आता है। अब कुछ लोग पूछते हैं थ्रोटल क्या होता है, जैसे कि मैंने आपको बताया थ्रोटल होता है एक्सेलेटर, ठीक है। अब देखिए ये तस्वीर सेफ डिस्टेंस, सेफ डिस्टेंस का मतलब होता है महफूज फासला। अब वैसे तो हमने सीखा है कि हमें छोटी गाड़ी में कितने सेकंड का फासला छोड़ना चाहिए, दो सेकंड का। दो से ज़्यादा सेकंड का फासला हम कब छोड़ते हैं, जब ड्राइविंग की हालात ख़राब हो, मौसम ख़राब हो, वगैरह वगैरह। ऐसी मोटरसाइकिल में एक सवाल आता है कि आपको मोटरसाइकिल चलाते टाइम आपको कितने सेकंड का फासला छोड़ना चाहिए, तीन सेकंड, ठीक है। तो मोटरसाइकिल अगर उसमें लिखा था मोटरसाइकिल का फासला है तो तीन सेकंड है। ये देखिए इस तस्वीर में आपसे पूछेंगे कि आपका मोटरसाइकिल ये रहा, ये ए गाड़ी है, ये बी गाड़ी है, तो आपको भी इधर आना है, ए को भी इधर आना है। तो सवाल ये होता है कि आप ए से टकरार से बचने के लिए, मतलब ए से टक्कर से बचने के लिए आपको क्या करना चाहिए।
आपको कैसे जाना चाहिए? तो इसका जवाब है आपको हेड चेक करना चाहिए। हेड चेक जो चीज़ है वो बहुत ज़रूरी चीज़ है। आपको लेन चेंज करने से पहले हेड चेक ज़रूर करना चाहिए। ब्रेक के ऊपर देखिए बहुत सारे सवाल आते हैं, जैसे कि पहला एक सवाल आएगा कि जब हम ब्रेक को जांचते हैं तो कैसे एडजस्ट करना चाहिए ब्रेक को। तो इसका जवाब होना चाहिए यह पूरा लगाने पर मोटरसाइकिल को रोक दें। जब तक हम पूरे दबाते हैं जब तक मोटरसाइकिल को रोक देना चाहिए। देखिए ब्रेक के ऊपर बहुत सारे सवाल आते हैं, जैसे कि चाहे वो आगे वा-, दो सवाल होते हैं, जैसे कि आगे वाला ब्रेक या पीछे वाला ब्रेक कैसे एडजस्ट होना चाहिए। उसके जवाब में आना चाहिए कि जब तक हम, जब हम मोटरसाइकिल को रोकते हैं तो वो पूरा दबा हुआ होना चाहिए। इसका जवाब ये होता है कि जब हम ब्रेक को दबाते हैं, पूरा दबाते हैं तो मोटरसाइकिल रुकना चाहिए। फिर एक सवाल आता है कि जब हम मोटरसाइकिल को रोकते हैं तो कौन सा ब्रेक लगाना चाहिए, मतलब पूरा मोटरसाइकिल को रोकने के लिए कौन सा ब्रेक दबाना चाहिए, आगे वाला ब्रेक, पीछे वाला ब्रेक या दोनों ब्रेक। इसका जवाब है दोनों ब्रेकें। फिर एक सवाल आता है कि ब्रेक लगाते समय सबसे ज़्यादा ध्यान क्या रखना चाहिए। हमें इस हिसाब से ब्रेक लगाना चाहिए जिससे कि पहिए लॉक ना हो जाए। मोड़ पे ब्रेक लगाते टाइम आपको क्या करना चाहिए, हमें आराम से ब्रेक लगाना चाहिए। जब हम ब्रेक को जांचते हैं तो हमें क्या चेक करना चाहिए, इसका जवाब है ब्रेक के पैड को चेक करना चाहिए, ब्रेक पैड। अब देखिए थकावट के ऊपर एक दो सवाल हैं, जैसे कि आपसे पूछा जाएगा अगर आप थक चुके हो, थक चुके हो तो आपको क्या करना चाहिए। तो उसका जवाब है आपको, आप सही से सोच नहीं सकते या आप सही से अब डिसीजन नहीं ले सकते। तो इसका जवाब होना चाहिए आप जल्दी से फैसला नहीं ले सकते या उसके काबिल नहीं होंगे जल्दी से फैसला लेने के। फिर एक सवाल आता है कि अगर आप थके हुए हो और आपको कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है तो आपको क्या करना चाहिए, आपको गाड़ी नहीं चलाना चाहिए। जब आप शीशे एडजस्ट कर रहे हो तो आपको कैसे शीशे, शीशे एडजस्ट करना चाहिए, आपको इस हिसाब से शीशे एडजस्ट करना चाहिए जिससे कि आप दूसरे लेन को सही से देख सकें और आपके पीछे के ट्रैफिक को भी देख सकें। इस हिसाब से आपको शीशा एडजस्ट करना चाहिए। देखो अब हेलमेट के ऊपर बहुत सारे सवाल आते हैं, जैसे कि सेकंड हैंड हेलमेट का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्यों? क्योंकि इसमें कुछ चीज़ें टूटी होती हैं वो हमें दिखाई नहीं देती, इसलिए हमें सेकंड हैंड हेलमेट का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। आप फिर एक सवाल आता है कि आपको नया हेलमेट क्यों इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि जो सेकंड हैंड हेलमेट होते हैं वो एक्सीडेंट के टाइम पे डेंजर होता है, इसलिए हमें नए हेलमेट का हमेशा इस्तेमाल करना चाहिए। आपको हमेशा बाइक चलाते टाइम हेलमेट का इस्तेमाल क्यों करना चाहिए? इसका जवाब है जिससे कि आपके सर पे कोई चोट ना लगे, इसवे इसलिए हमें हमेशा नए हेलमेट का इस्तेमाल करना चाहिए। एक सवाल आता है कि अपनी आँखों को और अपने मुंह को सवारी के दौरान बचाने के लिए आपको क्या पहनना चाहिए। उसमें लिखा रहेगा हेलमेट पहनना चाहिए, मगर वो आंसर में नहीं दबाना, आपको जवाब होना चाहिए शीशे तो उसका जवाब होना चाहिए शीशे और वाइज़र इस्तेमाल करना चाहिए आपको। फिर एक सवाल आता है कि वाइज़र और गूगल पे खरोच के निशान नहीं होने चाहिए, मतलब स्क्रैच नहीं होना चाहिए। क्यों? क्योंकि वो आपके चलाने के दौरान आपके नज़र में अफेक्ट करता है, तो इसलिए उसमें निशान नहीं होना चाहिए। फिर एक सवाल आता है कि आपको हमेशा नए हेलमेट का इस्तेमाल क्यों करना चाहिए? उसका जवाब है क्योंकि जो यूज़ किए हुए हेलमेट हैं उसमें ख़तरे हो सकते हैं या टूटा फूटा होता है, वो हमें दिखाई नहीं देता, इस वजह से हमें नया हेलमेट का इस्तेमाल करना चाहिए। फिर एक सवाल आता है कि हमें चमकीले हेलमेट, मतलब जिसमें कलर ज़्यादा होता है, वो हेलमेट का इस्तेमाल क्यों करना चाहिए? जिससे कि आप जब गाड़ी चलाओ तो दूर से ही आप चमक जाओ, इसलिए हमें चमकीले हेलमेट का इस्तेमाल करना चाहिए। जब आप गाड़ी चला रहे हो और आपके साथ पैसेंजर बैठा है तो हेलमेट किसे चाहिए? दोनों को हेलमेट चाहिए होता है, पैसेंजर को भी और हमें भी हेलमेट चाहिए होता है। अब देखिए थ्रोटल के ऊपर बहुत सारे सवाल आते हैं। थ्रोटल तो मैंने आपको बता दिया, एक्सेलेटर, जैसे कि अगर थ्रोटल खुला हुआ है तो हमें क्या करना चाहिए, उसको बंद करना चाहिए, नहीं तो क्या होगा। फिर एक सवाल आता है कि थ्रोटल, ब्रेक और क्लच लीवर को कंट्रोल करने के लिए, काबू में रखने के लिए आपको क्या करना चाहिए? इसका जवाब है कि हैंडल के जो आपको बहुत मजबूती से पकड़ना चाहिए। अगर ट्रैफिक के हालात में आपका थ्रोटल जो है खुल जाता है और वो फंस गया है तो आपको क्या करना चाहिए? उसका जवाब है क्लच दबाएं। अब देखिए चेन के ऊपर बहुत सारे सवाल आते हैं, जैसे कि जब हम मोटरसाइकिल चलाते हैं तो उसका चेन कैसे होना चाहिए, उसमें तेल लगा हुआ होना चाहिए और उसका टेंशन जो है सही तरीके से एडजस्ट किया जाना चाहिए, मतलब तेल भी होना चाहिए और एडजस्ट भी होना चाहिए। फिर एक सवाल आता है कि मोटरसाइकिल में किस चीज़ को तेल की ज़रूरत है, लुब्रिकेशन की ज़रूरत। उसका जवाब है चेन में ज़रूरत। उसमें लिखा होगा chain, brake line, shock absorber वगैरह, मगर आपको खाली चेन का जवाब देना है, चेन को ज़रूरत है। ये पहियों के ऊपर बहुत सारे सवाल आते हैं, जैसे कि एक सवाल आता है कि आपका पहिया लॉक हो गया है और इंजन बहुत जल्दी स्पीड हो रहा है और आपका साइकिल स्किड हो रहा है, मतलब फिसल रहा है, तो क्या हो सकता है? चेन टूटने की वजह से होता है ये। फिर एक सवाल आता है कि अगर आपका टायर फट गया है तो सबसे पहले आपको क्या करना चाहिए? उसका जवाब है आपको हैंड ग्रिप को बहुत आराम से पकड़ के बिल्कुल सीधे बाइक को ले जाना चाहिए। दोबारा एक और सवाल आता है कि आपका टायर फट गया है तो सबसे अच्छा एडवाइस क्या है? आपको सीधे गाड़ी को ले जाना है विदाउट ब्रेक पकड़े, मतलब बिना ब्रेक पकड़े आपको गाड़ी को सीधे ले जाना चाहिए। अब देखिए ऐसे कुछ सवाल आते हैं जैसे कि किनारा और मोड़ों के ऊपर बहुत सारे सवाल आते हैं। जैसे कि एक सवाल आता है, आप जब कोनों पे गाड़ी चलाते हैं, मोटरसाइकिल चलाते हैं, तो आपको कैसे रहना चाहिए? आपको इस हिसाब से रहना चाहिए जिससे कि आप कोना देख सकें।
फिर एक सवाल आता है कि जब आप कोने पे मोड़ रहे हो अपने मोटरसाइकिल को, तो मोटरसाइकिल के ड्राइवर को कैसा रहना चाहिए? आपको झुकना चाहिए साइकिल के साथ, मतलब मोटरसाइकिल के साथ, सिर सीधा रखे हुए या ऊपर की तरफ उठाए हुए आपको मोटरसाइकिल के साथ झुकना चाहिए। आप जब मुड़ रहे हो तो आपको कैसे मुड़ना चाहिए? अपने दोनों घुटनों के बल से फ्यूल की जो टंकी होती है उसको पकड़ लेना चाहिए, जकड़ लेना चाहिए। जब आप दाएँ कोने पे हो तो आपको क्या करना चाहिए? आपको अपने पोजीशन को मतलब इस हिसाब से रखना चाहिए जिससे कि आप सही से देख सकें और दूसरे लोग आपको सही से देख सकें। जब आप मुड़ रहे हो तो आपको कैसे रहना चाहिए? मोटरसाइकिल के साथ झुकना चाहिए। जब हम रोड पे मोटरसाइकिल चला रहे हैं तो रोड का जो पोजीशन है बहुत ज़रूरी है, तो इसलिए आपको कैसे रहना चाहिए? आपको इस हिसाब से रहना चाहिए जिससे कि आप सही से देख सकें और दूसरे बंदे जो दूसरे ड्राइवर हैं आपको सही से देख सकें। इस हिसाब से आपसे पोजीशन को बरकरार रहना चाहिए। फिर एक सवाल आता है कि आप जब एक कार के पीछे गाड़ी चला रहे हो तो आपको कहाँ चलाना चाहिए अपना मोटरसाइकिल? लेफ्ट व्हील के साइड के थ्रू। क्यों? क्योंकि ड्राइवर किधर बैठता है? लेफ्ट साइड में, तो आपको लेफ्ट साइड में मतलब बाएं साइड में आपको रहना चाहिए। आपको मोटरसाइकिल में जाते टाइम चारों तरफ देखना चाहिए, स्कैन करना चाहिए। इसका मतलब क्या है? आपको सामने भी देखना है और आपके दोनों साइडों में भी देखना चाहिए। जब आप पार्किंग में खड़े हुए गाड़ियों के साइड से गाड़ी चला रहे हो और एक गाड़ी बाहर की तरफ आ रहा है, आपको क्या करना चाहिए? आपको अपने लेन के जगह को, आप गाड़ी चला रहे हो मतलब मोटरसाइकिल चला रहे हो और साइड में पार्किंग की गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं और उसमें से गाड़ी निकल रहा है, आपको क्या करना चाहिए? उसका जवाब है आपको एकदम से अपने लेन के पोजीशन को चेंज करना चाहिए, नहीं तो एक्सीडेंट हो सकता है। तो एक्सीडेंट से बचने के लिए आपको लेन चेंज कर लेना चाहिए। हर मोटरसाइकिल के ड्राइवर को लेन के कोने पे नहीं चलाना चाहिए। क्यों? क्योंकि दूसरे जो गाड़ियाँ होती हैं वो आपको टक्कर मार सकते हैं या उसमें आप फंस सकते हो, इस वजह से आपको लेन के कोने पे नहीं चलाना चाहिए। देखो, एक तो आपको पता होगा कि आपको लेन चेंज करते टाइम क्या करना चाहिए, आपको इशारा डालना चाहिए और हेड चेक करना चाहिए। मगर एक आता है सवाल कि आपको लेन के अंदर, सवाल समझ में आ गया आप, एक लेन के अंदर अगर आपको अपने जगह को चेंज करना है तो आपको क्या करना चाहिए? आपको शीशों का इस्तेमाल करना चाहिए, इंडिकेटर डालना चाहिए? नहीं, गलत जवाब। आपको हेड चेक करना चाहिए और शीशों का इस्तेमाल करना चाहिए। इसमें इंडिकेटर नहीं डालना है, क्योंकि इंडिकेटर डालोगे तो आप लेन से बाहर जा रहे हो। तो एक लेन के अंदर इधर उधर होना है तो आपको क्या करना चाहिए? अपने हेड चेक करना चाहिए और शीशों का इस्तेमाल करना चाहिए। ये आपको बहुत कंफ्यूज करेगा, मगर इंडिकेटर का जवाब सही नहीं है, हेड चेक और शीशा देखना है, ठीक है।
अगर आप एक बड़ी गाड़ी के पीछे, लंबी और बड़ी गाड़ी के पीछे जा रहे हो तो सही तरीका क्या है? आपको ज़्यादा डिस्टेंस मतलब ज़्यादा फासले में रहना चाहिए। जब आप गाड़ी के पीछे जा रहे हो और ट्रैफिक है तो आप कैसे सही से देख सकते हो? आप कहाँ से देख सकते हो? जो आपके सामने जो गाड़ी खड़ी है उसके अंदर से देख सकते हो या ऊपर से आप सही से देख सकते हो। अगर आपको कोई लेफ़्ट से ओवरटेक कर रहा है तो आपको क्या करना चाहिए? आपको थोड़ा सा राइट हो जाना चाहिए। अगर आपको कोई ओवरटेक कर रहा है और और आपके जस्ट पीछे है, मतलब बिल्कुल नज़दीक है, तो आपको क्या करना चाहिए? जितनी जल्दी गाड़ी को स्लो करके उस बंदे को निकलने देना चाहिए। आप एक मोड़ पे बहुत जल्दी पहुंच गए तो सबसे अच्छा तरीका क्या है? आपको मोड़ से पहले आपको ब्रेक मारना चालू कर देना चाहिए। आपको बहुत जल्दी मोड़ मोड़ना है तो आपको क्या करना चाहिए? आपको राइट का जो हैंड ग्रिप है, मतलब जो थ्रोटल होता है, उसको बहुत कस के पकड़ लेना चाहिए। आप एक ख़राब रोड से गाड़ी चला रहे हो तो आपको आराम से चलाना चाहिए। इससे क्या होता है? इससे ये मदद मिलता है कि आपको रोड का जो सड़क का झटका आपको नहीं लगेगा। आप जब बम्प के ऊपर से गाड़ी चला रहे हो तो वो आपको कैसे अफेक्ट करेगा? आपको स्टीयरिंग का जो सस्पेंशन है वो बिगड़ सकता है, इसलिए आपको आराम से चलाना चाहिए। अगर जब आप एक ख़राब रोड पे चला रहे हो तो आपको आराम से क्यों चलाना चाहिए? इससे क्या होगा, बाइक का सस्पेंशन जो है वो काम करने के लिए टाइम मिल सकता है, मतलब आपका कंट्रोल नहीं बिगड़ेगा। देखिए, अब फिसलने के ऊपर बहुत सारे सवाल आते हैं, जैसे कि एक सवाल है कि पीछे का पहिया फिसलने का वजह क्या है? आप बहुत ज़्यादा जल्दी एक्सेलेरेटर देते हो, इसलिए पीछे का पहिया फिसलने की वजह है। जब आप एक फिसलन भरी जगह पर गाड़ी चला रहे हैं तो आपको कैसे चलाना चाहिए? आपको आगे की तरफ झुक के चलाना चाहिए, मतलब आगे ज़्यादा जोर देना चाहिए। आप जब एक फिसलन भरी जगह पर गाड़ी चला रहे हैं तो गियर चेंज कैसे करना चाहिए? जितना कम गियर चेंज करें उतना अच्छा है। जब आप जब आप एक बेकार रोड या गड्ढे भरे रोड पे गाड़ी चला रहे हो तो आपको कैसे चलाना चाहिए? आपको अपने फुट पैक, जहाँ पे पैर रखते हैं फुट पैक के ऊपर, तो हल्का सा खड़ा होना चाहिए। जब आप ब्रेक दबा रहे हो और आपका पीछे का पहिया फिसल रहा है तो आपको क्या करना चाहिए? जिस तरफ फिसल रहा है उसी तरह आपको स्टीयरिंग ले जाना चाहिए और अपने पीछे का जो ब्रेक है उसको छोड़ देना चाहिए। अगर आपका पीछे का पहिया लॉक हो जाए और इंजन जल्दी से स्पीड होना चाहे और आपका पहिया फिसल रहा है तो क्या वजह हो सकती है? चेन टूटने की वजह से होता है ये। आप जल्दी अपने मोटरसाइकिल को रोकना चाहते हैं मगर पहले आगे का पहिया फिसलना चालू होएगा तो आपको क्या करना चाहिए? जल्दी से आपका आगे का ब्रेक रिलीज़ कर देना चाहिए, मतलब छोड़ देना चाहिए। जब आप ब्रेक दबा रहे हो और आपका पहिया राइट की तरह हो रहा है तो आपको कहाँ जाना चाहिए? जिस तरफ जा रहा है उसी तरह, मतलब राइट में जाना है और आपका पहिया फिसल रहा है तो राइट की तरह आपको स्टीयरिंग घुमा देना चाहिए।
मोटरसाइकिल चला रहे हैं, एक्सीलेटर दे रहे हैं और आपका पीछे का पहिया फिसलना स्टार्ट हो जाएगा, तो आपको एकदम से क्या करना चाहिए? आपको एक्सीलेटर छोड़ देना चाहिए। एक्सीलेटर हम क्या बोलते हैं? थ्रोटल। थ्रोटल को छोड़ देना चाहिए। थ्रोटल को आराम से चलाइए, इससे फिसलना बंद हो जाएगा। जब आप गाड़ी चलाते हैं तो लेन में आपने देखा होगा वो पेंटेड लेन होते हैं, मतलब पेंट लगा होता है लेनों के ऊपर। वो ख़तरनाक हो सकता है। क्यों? क्योंकि वो स्लिपरी हो सकते हैं, वो फिसलन भरे हो सकते हैं। जब आप उसके ऊपर से चलाओगे तो फिसल सकता है और आपका गाड़ी पलट सकता है। फिसलने से बचने का सबसे अच्छा तरीका क्या है? उसका जवाब है आपको आराम से गाड़ी चलाना है और गियर चेंज नहीं करना है। जब हम फिसलन भरी जगह में गाड़ी चलाते हैं तो हमें ब्रेक नहीं मारना चाहिए, बट आप क्या कर सकते हैं, दोनों ब्रेक के पकड़ सकते हैं। कैसे? एक छोड़ के दूसरा पकड़िए, एक छोड़ के दूसरा पकड़िए। जब हम लेन पे गाड़ी चलाते हैं तो जो मिडिल लेन है, मतलब लेन के सेंटर में गाड़ी चलाना ख़तरनाक हो सकता है। क्यों? क्योंकि लेन के सेंटर में क्या गिरे होते हैं? ऑयल गिरे होते हैं या ग्रीस गिरा होता है, तो उससे क्या होता है, उसके ऊपर हम गाड़ी चलाएंगे तो फिसल सकती है, इसलिए वो चीज़ें ख़तरनाक हो सकती हैं। अगले सवाल देखिए, कपड़े और सुरक्षा के ऊपर, मतलब सेफ्टी के ऊपर सवाल अच्छे पूछते हैं। हमेशा ध्यान रखिए कपड़े ऐसे पहनने चाहिए चमकीले बिल्कुल, जिससे कि आप दूर से ही नज़र आ आ सकें। तो उसके ऊपर हम कुछ सवाल देखते हैं। आप जब गाड़ी चलाते हैं तो आप थकावट से कैसे बच सकते हो, उसका एक सवाल है। तो आप जब बिल्कुल महफूज कपड़े पहनते हो तो आप थकावट से भी बच सकते हो। जब चमकीले कपड़े पहनते हैं और गाड़ी चलाते हैं तो वैसे तो वो सेफ्टी नहीं है, फिर भी हम बहुत कुछ, मतलब बहुत सारे एक्सीडेंटों से बच सकते हैं, हम सेफ भी हो सकते हैं। हमें हमेशा गाड़ी चलाते टाइम एक प्रॉपर कपड़े पहनने चाहिए और जो कंफर्टेबल हो और सही कपड़े पहनने चाहिए। इससे क्या होता है, हम बिल्कुल महफूज तरीके से गाड़ी चला सकते हैं और हम अपने गाड़ी चलाते फोकस कर सकते हैं, मतलब सही से देख के हुए गाड़ी चला सकते हैं। और जैसे कि मैंने आपको बताया, हमें बिल्कुल चमकने वाले कपड़े पहनने चाहिए। इससे क्या मदद मिल सकता है, दूसरे बंदे हमें देख सकते हैं और आपको अवॉइड कर सकते हैं, आपके पास नहीं आएंगे फिर, मतलब वो सही से देख पाएंगे आपको। अगले सवाल देखिए, जो स्लाइड है ये हाथ हाथ और कलाइयों के पर तीन चार सवाल आते हैं, तो एक एक करके देखते हैं। हाथ, बाजू, कलाइयाँ या हम बोल सकते हैं कोहनी। आपसे पूछा जाएगा इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है, तो उसका जवाब है कि आपको अपनी जो कोहनियाँ होती हैं उसको हल्का सा गाड़ी चलाते टाइम थोड़ा सा झुका लेना चाहिए। हम मोटरसाइकिल राइड करते हैं तो हमारी जो रिस्ट होती है, रिस्ट का मतलब जो होती है कोहनियाँ जो होती हैं, वो कैसे होना चाहिए, मतलब थोड़ा ऊंचा उठा हुआ होना चाहिए।
अब देखिए अगला जो सवाल आता है वो सामानों के ऊपर आता है। जैसे कि एक सवाल आता है कि जब हम मोटरसाइकिल में सामान रखते हैं तो उसे कहाँ रखना चाहिए? उसको थोड़ा ऊपर की तरह रखना चाहिए और एक्सल के ऊपर रखना चाहिए, जो पीछे का एक्सल है उसके ऊपर रखना चाहिए। अगला सवाल भी सेम है, आपको मोटरसाइकिल पे सामान कहाँ रखना चाहिए? एक्सल के ऊपर या आगे रखना चाहिए। जब हम मोटरसाइकिल पर रोड रखते हैं तो लोड मतलब सामान रखते हैं तो उसे कैसे रखना चाहिए? उसको इस हिसाब से रखना चाहिए जैसे वो सही से रखा जाए और बिल्कुल महफूज हो। फिर एक और सवाल आता है, जब हम करेक्ट लोड मोटरसाइकिल पर कैसे रखते हैं? हमें लोड को थोड़ा ऊपर की तरफ रखना चाहिए और लोड को सही से रखना चाहिए। अगला स्लाइड देखिए, बहुत सारे सवाल आते हैं। पिलियन पैसेंजर मतलब सवारी, आपके जो गाड़ी के पीछे मतलब मोटरसाइकिल के पीछे जो सवारी बैठती है उसके ऊपर बहुत सारे सवाल आते हैं। जैसे कि देखते हैं, जब हम पीछे एक सवारी बिठाते हैं तो हम हमारा मोटरसाइकिल उससे कैसे अफेक्ट होता है? ब्रेक मारने पे, कोने पे गाड़ी चलाते टाइम और एक्सेलेटर देते टाइम असर होता है। ब्रेकिंग, को, कोना और एक्सेलेटर। जब हम मोटरसाइकिल में सवारी बिठाते हैं तो हमें शीशे एडजस्ट कब करना चाहिए? मोटरसाइकिल के जो सवारी को चढ़ने के बाद, पहले या बाद में नहीं, सॉरी पहले पहले नहीं होता है, बाद में मोटरसाइकिल का जो सवारी चढ़ने के बाद हमें एडजस्ट करना चाहिए। अगर एक सवारी है जो ज़्यादातर मोटरसाइकिल में चढ़ा नहीं है तो उसे आप क्या बोलोगे? उसे बोलोगे आप मेरे पीछे रिलैक्स बैठो और जिस तरह मोटरसाइकिल झुक रहा है उस तरह आपको भी झुकना चाहिए। क्या मोटरसाइकिल आपके कमर पे पकड़ सकता है? जी हाँ, पकड़ सकता है, वो एक्सेप्टेबल है, कोई मुश्किल नहीं है। पीछे बैठे हुए पैसेंजर को हेलमेट चाहिए? जी हाँ, दोनों को हेलमेट चाहिए, आपको भी चाहिए, पीछे वाले पैसेंजर को भी चाहिए। जब पीछे कोई पैसेंजर बैठा है और बाइक झुक रहा है तो आपको क्या बोलना चाहिए? बाइक के साथ ही झुके। अगर राइट साइड में झुक रहा है तो राइट साइड में ही पैसेंजर को झुकना चाहिए। जब आपके गाड़ी के पीछे कोई पैसेंजर है या सामान है तो आप मोटरसाइकिल कैसे अफेक्ट होएगा? उसको ज़्यादा टाइम लगेगा गाड़ी को रोकने के लिए। अब अगला जो सवाल आता है क्रैश एंड हजार्ड्स, मतलब हादसा और ख़तरा, उसके ऊपर हम कुछ सवाल देखते हैं। जैसे कि एक सवाल आता है कि मोटरसाइकिल और गाड़ियों के, कारों के बीच में कहाँ एक्सीडेंट होता है? चौराहों पे, इंटरसेक्शन। वैसे मोटरसाइकिलों में बहुत खतरे होते हैं, मगर एक खतरा होता है वो आपको कंफ्यूज करता है, ओवर कॉन्फिडेंट से गाड़ी चलाना, मतलब मुझे सब कुछ आता है ऐसे सोच के गाड़ी चलाओगे तो एक्सीडेंट हो सकता है। आपको मोटरसाइकिल चलाते टाइम बहुत तसल्ली से आराम से गाड़ी चलानी चाहिए। इससे क्या होता है, आप सामने वाले ख़तरों से बच सकते हो। अगर आप शराब के नशे में गाड़ी चला रहे हो तो क्या होगा, आप सही से सोच नहीं पाओगे, जो ख़तरों का ख़तरे आ सकते हैं सामने उसको आप देख नहीं पाओगे। आपको कभी भी शराब, अल्कोहल के नशे में गाड़ी नहीं चलाना चाहिए, क्योंकि इससे क्या होता है, रिस्क पैदा होते हैं, मतलब ख़तरा पैदा होता है। आप जब गाड़ी चला रहे हो, मोटरसाइकिल चला रहे हो तो आप ख़तरा बन सकते हो। कैसे? अगर आप एक ख़राब मूड में, आपका मूड ख़राब है तो आप ख़तरा बन सकते हो। अब देखिए रात के ऊपर बहुत सारे सवाल आते हैं मोटरसाइकिल के ऊपर, देखते हैं एक एक करके।
देखिए, रात के ऊपर बहुत सारे सवाल आते हैं, जैसे कि आपको एक सवाल आता है, रात को गाड़ी चलाना बहुत मुश्किल होता है, क्यों? क्योंकि हम सही से देख नहीं सकते और सामने वाला भी हमें सही से देख नहीं सकता है। हमें दिन के मुकाबले रात को कैसे गाड़ी चलाना चाहिए? हमें ज़्यादा फासला रखना चाहिए दिन के मुकाबले रात को जब हम गाड़ी चलाते हैं। अगर आपके चश्मे में स्क्रैच लगा है, खरोच लगा है, तो उससे क्या होता है, रात को देखना आपके लिए बहुत मुश्किल हो सकता है। हमें दिन के मुकाबले रात को थोड़ा धीरे चलाना चाहिए, क्यों? क्योंकि हेडलाइट में कम रोशनी होती है जिसे हम कम देख सकते हैं। दिन के मुकाबले हमें अपने स्पीड को, डिस्टेंस को कैसे रखना चाहिए? यह क्या होता है स्पीड और डिस्टेंस? मतलब दिन के मुकाबले हमें अंदाज़ा लगाना मुश्किल हो जाता है। हम जब रात को गाड़ी चलाते हैं तो हमें ये चीज़ अवॉइड करना चाहिए। क्या चीज़? किसी सामने वाले गाड़ी के लाइटों पे डायरेक्टली हमें नहीं देखना चाहिए। जब हम रात को गाड़ी चला रहे हैं तो महफूज तरीके से और क्लियर तरीके से देखने के लिए हमें क्या करना चाहिए? हमें कोई कूलिंग ग्लास पहन का, कूलिंग ग्लास मतलब जो काले शीशे होते हैं उसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। जब आप रात को गाड़ी चला रहे हो और सामने विजिबिलिटी जो दिखाई देना बहुत ख़राब होता है, आपको क्या करना चाहिए? सिंपल, आपको अपना हेडलाइट जला देना चाहिए। हमें रात को आराम से गाड़ी चलाना चाहिए, क्यों? क्योंकि हमें ख़तरों को पहचानने का या ख़तरे से बचने का ज़्यादा टाइम मिलेगा, इसलिए हमें आराम से चलाना चाहिए। हमें रात को महफूज तरीके से गाड़ी चलाने के लिए, सेफ्टी के लिए क्या करना चाहिए? हमें अपने विजिबिलिटी को, मतलब हमें दिखाई देने के लिए हमें ज़्यादा रोशनी का इस्तेमाल करना चाहिए। देखिए, ये कुछ दूसरे ज़रूरी सवाल हैं, जैसे कि सबसे पहले है शीशे। तो हमारा ये सवाल ये है कि मोटरसाइकिल में जब शीशे होते हैं तो उसमें क्या देखना चाहिए? हमें क्या देखना चाहिए? जो हमारी साइड की गाड़ियाँ हैं उनको भी देखना चाहिए और आपकी जो ट्रैफिक पीछे जो आ रही हैं उसका भी ध्यान रखना चाहिए। मतलब साइड में भी देखो, पीछे के ट्रैफिक में भी को भी ध्यान रखना चाहिए। हमें लेन चेंज करने से पहले हमेशा हेड चेक क्यों करना चाहिए? क्योंकि शीशों में क्या होता है, सारे खतरे दिखाई नहीं देते, इसलिए हमें हेड चेक करना चाहिए। देखिए, झुकने के ऊपर हमारे पास बहुत सारे सवाल मैं ऑलरेडी आप लोगों को बता चुका हूँ, तो हमेशा ध्यान रखना मोटरसाइकिल जिस तरफ झुकता है उसी तरह झुकना चाहिए। अगर आपके कोई पीछे पैसेंजर बैठा है तो उससे भी बोलो मोटरसाइकिल जहाँ झुक रहा है उसके हिसाब से उसी तरह झुकें। फिर एक सवाल आता है कि जब हम मोड़ रहे हैं तो हमें क्या मोटरसाइकिल के साथ झुकना चाहिए? जी हाँ, हमें मोटरसाइकिल के साथ झुकना चाहिए, मगर अपना जो नज़रें हैं वो बिल्कुल सीधे रखना चाहिए। मतलब नज़रें सीधे देखिए, सामने से कोई गाड़ी आ रहा है और उसके बाद मोटरसाइकिल के हिसाब से झुकिए। ऐसी ऑयल के ऊपर भी बहुत सारे सवाल हैं, मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। रोड के जो दरमियान होता है उसके सड़कों के बीच में ऑयल होते हैं और इसलिए हमें उसके ऊपर से गाड़ी चलाना बहुत मुश्किल होता है। क्यों? उसके ऊपर हमारी गाड़ी फिसल सकती है।
तो एक सवाल ये आता है कि जो दूसरी गाड़ियों से जो ऑयल होता है वो रोडों पे जो गिराता है वो ख़तरनाक होता है मोटरसाइकिल वालों के लिए। कहाँ पर? रोड के दरमियान। तो रोड के दरमियान गाड़ी चलाते टाइम बहुत ध्यान से चलाना चाहिए। अब देखिए बाइक के देखभाल के ऊपर बहुत सारे सवाल आते हैं, जैसे कि मेंटेनेंस। जैसे कि एक सवाल आता है बाइक की देखभाल करने का मतलब क्या है? हमेशा देखना चाहिए उसकी हमेशा सर्विस वगैरह हुई है, उसका मेंटेनेंस प्रॉपर तरीके से हुआ है, सर्विस, वो हमें देखना चाहिए। बाइक को मेंटेन करने का मतलब क्या है? हमेशा बाइक के इंजन ऑयल को चेक करना चाहिए। आपको कैसे पता चलेगा कि आपके ब्रेक सही सलामत है? आपको हमेशा ब्रेकों के जो पैड होते हैं, ब्रेक पैड को चेक करना चाहिए कि कहीं से वो टूटा फूटा तो नहीं है, ये हमेशा चेक करना चाहिए, जांचना चाहिए। बाइक में क्या कोई उसके जो नट होते हैं या बोल्ट होते हैं उसको कैसे चेक करना चाहिए? हमेशा हर बाइक सवार को सवारी करने से पहले चेक करना चाहिए। हमें बाइक के मेंटेनेंस के बारे में कहाँ पे देखना चाहिए? बाइक के साथ एक किताब मिलता है, उसे हम इंग्लिश में ओनर्स मैनुअल बोलते हैं। जो ओन बाइक के साथ आपको मालूम होगा, वो किताब को हमेशा चेक करना चाहिए। उसमें बहुत सारी चीज़ें हमें दिख जाती हैं उस बाइक के बारे में, बाइक के सर्विस के बारे में। ठीक है। सवारी करने से पहले आपको क्या करना चाहिए? आपको अपने टायर की हवा चेक करनी चाहिए और टायर को देखना चाहिए कहीं से वो टूटा फूटा तो नहीं है, डैमेज चेक करना चाहिए। बाइक को चेक करने का मतलब क्या है, मतलब क्या देखना चाहिए? ऐसा एक सवाल आता है, उसमें लिखा रहेगा हर नए ड्राइवर को चेक करना चाहिए, पीछे वाले पैसेंजर को चेक करना चाहिए या हर ड्राइवर को चेक करना चाहिए। उसका जवाब है हर ड्राइवर को, हर सवारी को बाइक के मेंटेनेंस को चेक करना चाहिए। देखिए इसी के साथ ये वीडियो यहाँ पे ख़त्म होता है। जिन लोगों ने अभी तक लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, अपने दोस्तों तक पहुँचाइए। जिन लोगों ने ये वीडियो अभी तक नहीं देखा मोटरसाइकिल के बारे में जो एग्ज़ाम लिखना चाहते हैं वो प्लीज़ देखिए। और देखिए मैंने इस वीडियो के स्टार्टिंग में ही मैंने आपको बताया था, सबसे पहले मेरी छोटी गाड़ियों गाड़ी जो मैंने बनाई है वीडियो वो देखिए, उसके बाद ही ये देखिए, क्योंकि देखिए मोटरसाइकिल के सवाल कैसे होते हैं, आधे छोटे गाड़ी के सवाल आते हैं, आधे मोटरसाइकिल के सवाल आते हैं। तो सबसे पहले अगर आप छोटी गाड़ी का वीडियो देखोगे आपको बहुत आइडिया मिल जाएगा ट्रैफिक के इशारों के बारे में, कवानीन के बारे में। उसके बाद जब ये वीडियो आप लोग देखोगे तो आपको मोटरसाइकिल के सवाल भी आपको इसमें देखने को मिल जाएंगे। ठीक है, तो आप सबको बेस्ट विशेस आपके एग्ज़ाम के लिए। प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। Thank you, thank you very much.